दोस्तों, अगर आप भी अपने सफ़ेद बालों को नेचुरल तरीके से काला, घना और सिल्की शाइनी और मज़बूत बनाना चाहते हैं तो इस नुस्खे का करिए इस्तेमाल। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको लेना है अलसी। ये देखिए यहाँ पे ये जो बीज है ना, ये अलसी के बीज हैं। ये आपके बालों को मज़बूत भी बनाएगा, घना भी बनाएगा, बालों को जड़ से मज़बूत बनाएगा, यानी कि बालों का झड़ना टूटना आपका बंद हो जाएगा, क्योंकि अलसी में भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है। ये आपकी बालों को जड़ से काला बनाने में बहुत तेज़ी से मदद करेगा और नेचुरल कलर लाएगा। आप इसका इस्तेमाल करोगे तो एक बार में ही ये नुस्खा आपके बालों को काला करने का काम करेगा। कैसे करेगा वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। तो आपको करना क्या है, दो चम्मच या फिर डेढ़ चम्मच अलसी के बीज लेने हैं, आप ज़्यादा कम ज़्यादा ले सकते हैं। तो अलसी के बीज ले लीजिए, इसको आप कढ़ाई में डालिए या किसी बर्तन में डालिए और डाल करके इसको भून लीजिए धीमी आंच में। इसे आपको भूनना है ब्लैक होने तक, यानी काला होने तक इसको आप भून लीजिए। जब आप इसको भूनेंगे ना तो इससे क्या होगा, इसका जो ऑयल होता है, जो अलसी का तेल होता है, ये रिलीज होता है। अब आप खुद देख सकते हैं, जैसे जैसे मैं इसको गर्म कर रही हूँ वैसे वैसे इसमें चमक बढ़ती जा रही है, क्योंकि इसका तेल रिलीज हो चुका है और आपको कढ़ाई में भी दिख रहा होगा इसका मॉइस्चराइज़र यानी कि तेल। ठीक है, तो आपको इस तरीके से भून लेना है धीमी आंच में। अब भूनने के बाद में आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ और सबसे पहले मैं आपको क्या करूँगी, आपको दिखाती हूँ ऐसे ही इसका इसका असर देखिए आप। आ, सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ इसका जो तेल है ये रिलीज हो चुका है और दा, एक एक दाना अच्छे से चमकने लगा है, ये आप देख सकते हैं, है ना। कढ़ाई में अच्छे से तेल भी दिख रहा है आपको। दोस्तों आप सभी लोग आए हैं Beauty tips Namrata चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों में शेयर ज़रूर कर देना। अब यहाँ पे देखिए मैं कुछ बीज आपको अपने हाथों में लेके दिखाती हूँ और इसको मसलती हूँ। अभी मैंने इसमें कुछ भी नहीं मिलाया है और ये देखिए इसका कालापन आप खुद देखिए, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में ऑयल होता है। ठीक है, तो ये ऑयल रिलीज हो जाता है इसे गर्म करने से, तो इसका असर कहीं नहीं जाता है। चलिए तो आपको मैं फिर से दिखाती हूँ। ये देखिए मैं कुछ दाने ले रही हूँ और इसको इस तरीके से मसल रही हूँ तो पूरे हाथों में ब्लैकनेस आ रहा है, यानी कि कालापन आ रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, है ना, इस तरीके से पूरे हाथ ऐसे काले हो रहे हैं। अगर आप इसी तरीके से मसल के भी अगर आप अपने, जैसे मान लीजिए किसी बहुत ज़्यादा सफ़ेद बाल है, अगर आप अपने सफ़ेद बालों में डाई के तरीके से इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये डाई का भी काम करेगा। ये देखिए कितने हाथ काले हो गए, मैंने अभी कुछ नहीं किया है और कुछ भी नहीं लगाया, सिर्फ दाने ही मसले हैं। लाइव प्रूफ के साथ में आप देखिए, तो चलिए, ये तो मैंने आपको दिखा दिया है इसका लाइव प्रूफ कि इसमें कितना कालापन आ जाता है और देखिए इसमें ऑयल भी खुद ब खुद है। चलिए, अब आपको क्या करना है, इस, इन दानों को आपको डाल लेना है मिक्सी के जार में और डाल करके इसका बना लीजिए बारीक सा पाउडर। तो चलिए मैं पाउडर बनाती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसका कैसे इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाउडर बन चुका है। अब इसमें ऑयल होने की वजह से, तेल होने की वजह से आप देख सकते हैं मिक्सी के जार में चारों तरफ से ये चिपक गया है, है ना, ये चारों तरफ से ये चिपक गया है। अब आपको क्या करना है, इसको निकाल लेना है किसी डिब्बी में। तो आप चाहें तो इस तरीके से पाउडर को बना करके एक साथ में ज़्यादा सा रख सकती है। कितना काला काला पाउडर तैयार हुआ है और ये आपके सफ़ेद बालों को, एक एक बालों को कवर कर देगा, सच बता रही हूँ। चलिए इसको निकालती हूँ कटोरी में और इसको कैसे इस्तेमाल करना है आपको तो मैं आपको बताऊंगी। तो दोस्तों, अगर आप किसी शादी पार्टी में जाते हैं और मान लीजिए आपके बाल सफ़ेद हैं, आप केमिकल वाली डाई नहीं लगाना चाहते हैं, और केमिकल वाली डाई लगानी भी नहीं चाहिए क्योंकि भाई उससे आंखों की रोशनी भी जाती है और जो बचे कुचे बाल काले होते हैं वो भी सफ़ेद हो जाते हैं। तो आप इसे लगाइए। आपको क्या करना है तो मैं फिर से दिखा रही हूँ। आप देखिए मैं इतना काम भी कर रही हूँ, यानी कि मिक्सी में पीस भी लिया है तब भी ये छूटा नहीं है, छूटता बिल्कुल नहीं है। इससे आपके कपड़े भी ख़राब नहीं होंगे, जब आप इसको लगाएंगे तो कपड़े भी ख़राब नहीं होंगे। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ इसका यूज करने का तरीका। तो सबसे पहले हम लेंगे एक खाली कटोरी। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बना करके दिखा दे रही हूँ, आप इसी तरीके से ज़्यादा सा बना लीजिए, बालों के अकॉर्डिंग बना लीजिए। अब जैसे कहीं शादी पार्टी में जा रहे हैं तो इस पाउडर में आप एलोवेरा जेल डाल करके और इसको मिक्स करके आप अपने सफ़ेद बालों में लगा करके दो घंटे के लिए छोड़िए और उसके बाद में आप अपने बालों को पानी से धो लेना और आप शादी पार्टी में जाइए आराम से टॉवल से पोंछ करके। और अब मैं आपको बताती हूँ स्थायी रूप से इसको यूज करने के लिए, यानी कि स्थायी रूप से बालों को काला करने के लिए आपको क्या करना है। सबसे पहले इसको लेना है, एक चम्मच पाउडर लेना है, इसमें आप सरसों का तेल डाल दीजिए। सरसों का तेल डालने के बाद में इसको आप अच्छे से मिक्स करें, ठीक है। ये देखिए कितना लिक्विड टाइप का तैयार हो गया है। इसे मैं बहुत ज़्यादा गाढ़ा इस्तेमाल नहीं करना है। अब लगाने का तरीका मैं जो आपको बताऊंगी वही तरीका आपको, जैसे कि एलोवेरा जेल वाला मैंने आपको बताया ना, तो उसी तरीके से लगाना है। दोनों तरीका, मतलब तरीका यही है लगाने का। तो चलिए इस तरीके से आप बना करके एक साथ भी इसको रख सकती हैं ताकि आपको बार बार बनाना ना पड़े। अब आपको मैं अपने हाथों में ही, सबसे पहले मैं हाथों में आपको लाइव प्रूफ देती हूँ। ये देखिए कितना काला तैयार हो गया है आपका ये home made dye, home made hair dye ये तैयार हो चुका है। आप इससे अपने बालों को हमेशा के लिए काला कर सकते हैं। और आप चाहें कि आपके बाल बिल्कुल भी सफ़ेद ना दिखे तो पहले दिन से ही काला कर सकते हैं, एक बार में ही।
कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊँगी। चलिए, अब सबसे पहले मैंने हाथों में लगा लिया है। अब मैं अपने हाथों को पानी से धो करके आपको दिखाती हूँ। ये पानी डालने से भी नहीं छूटता है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ, फिर आप देखिए। यहाँ पे देखिए मैं पानी डाल रही हूँ और देखिए एक भी कुछ भी नहीं छूट रहा है। जैसा लगा है वैसा ही लगा है, पानी से बिल्कुल भी नहीं छूट रहा है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसी बात पर वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आप ये देख सकते हैं मैंने लाइव प्रूफ पूरा दिखा दिया है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अब मैं आपको बताती हूँ आपको इसका लगाने का तरीका। आप देख सकते हैं एक पॉइंट भी अलग नहीं हुआ है और मैंने अपने हाथों को फिर उसके बाद में से अपने हाथों को साफ़ किया है तो देखिए मेरे हाथ साफ़ नहीं हुए हैं, यानी कि इतना कालापन आता है। मैंने तुरंत साफ़ कर लिए हैं तो इतना तब भी कालापन लगा हुआ है। और अगर आप इसको लगा करके दो से तीन घंटे के लिए छोड़ेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं छूटेगा। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, इस लिक्विड को लेना है, चाहे आप जेल में बनाइए चाहे आप सरसों के तेल में बनाइए। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाला है इसमें पाउडर में, तो चाहे आप सरसों का तेल में बनाइए या फिर आप जेल में बना लीजिए एलोवेरा जेल में। बस आपको इस घोल को यानी कि इस लिक्विड को बना करके आपको बालों में रगड़ना है। आपके जहाँ कहीं भी सफ़ेद बाल है उस जगह पर इस तरीके से लगाइए और बालों में रगड़ दीजिए। ये देखिए इनके बाल बिल्कुल नीचे से सफ़ेद है ना, जड़ से सफ़ेद हैं। तो बस इस लिक्विड को लेना है और इस तरीके से बालों में डिवाइड करते हुए पूरे बालों में आप लगा देना, यानी कि आप बालों में इसको रगड़ देना अच्छे से, ठीक है। और अब उसके बाद में आपको दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देना है बालों को और उसके बाद पानी से साफ़ कर लेना। आप इसी तरीके से आप अपनी जैसे दाढ़ी है, मूछ है, तो वहाँ पर भी आप इस पेस्ट को यानी कि इस लिक्विड को आप लगा सकते हो। और लगा कर बस वही करना है कि दो से तीन घंटे के लिए छोड़ना है और उसके बाद पानी से साफ़ करना है और उसके 24 घंटे के बाद में आपको कोई भी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को साफ़ कर लेना है। इस तरीके से अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके बाल स्थायी रूप से काले होंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आपके सफ़ेद बाल बिल्कुल दिखें ही नहीं तो आप शैम्पू यूज मत करना। सबसे पहले जब इस लिक्विड को लगाएं अपने बालों में तो सबसे पहले शैम्पू कर लेना बालों में और उसके बाद में इस लिक्विड का लगा लेना। और इस होममेड डाई को लगाने के बाद में आप बस कुछ नहीं करना, दो से तीन घंटे के लिए छोड़ना और पानी से धो लेना और बस टॉवल से पोंछ लेना। आपके एक एक बाल काले हो जाएंगे जड़ से। और स्थायी रूप से आपको बालों को काला करना है तो हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करिए अपने बालों में, आपके बाल जड़ से काले होंगे। स्थायी रूप से आपको किसी भी डाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। आप देख सकते हैं इनके एक एक बाल काले हो चुके हैं, यानी कि सारे सफ़ेद बाल कवर हो चुके हैं। तो चलिए वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।